Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vidya Mandir. <clears throat> तो हम बिना टाइम वेस्ट के बस अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में जो भी क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर geography सब्जेक्ट का। जो भी <clears throat> बच्चे net jrf 23 2023 और सब्जेक्ट क्या है हमारा, हमारा सब्जेक्ट है geography. जो भी बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। Hand written question, hand written है सारे नोट्स। <clears throat> अब geography का जो भी क्वेश्चन मेरे को कहीं से भी मिलेगा मैं उसको हैंड रिटन करूँगी, उसके बाद मैं आपको वीडियो बना के अपलोड कर दूँगी जिससे आपको काफ़ी हेल्प हो, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है, प्रतिमान की अवधारणा द्वारा प्रतिपादित किया गया था। क्या कह रहा है कि प्रतिमान की अवधारणा द्वारा प्रतिपादित किया गया था। The concept of paradigm was propounded by, तो प्रतिमान की जो अवधारणा है वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, इसमें ये है। तो इसका जो राइट क्वेश्चन है वो है थॉमस क्यून, ठीक है। तो जो थॉमस क्यून है उसने प्रतिमान की अवधारणा प्र-, प्रतिपादित की थी। कब? उन <clears throat> 1922 से 1996। ये इसका जो टाइमिंग है, टाइमिंग पीरियड है, ये उसका टाइमिंग पीरियड है कि 1992 से 1996, सॉरी 1922 से 1996। क्या कह रहा है कि his, his 1962 book the structure of scientific revolution is one of the most cited academic books of the all time. 1962 में इनकी बुक आई थी। बुक का क्या नाम है? बुक का नाम है the structure of scientific revolution, ठीक है। इनकी most, <clears throat> most cited, uh, academic book of all time, जो इनकी सभी बुकों में ये बुक है वो मोस्ट मतलब प्रचलित भी ज़्यादा हुई थी, ठीक है। और इसी, इसी बुक में ही इन्होंने इस प्रतिमान की अवधारणा का वर्णन किया है, ठीक है, जो कि कब हुआ था? 1962 में, 1962 में आई थी इनकी ये बुक, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है भूगोल का वर्णन करने के लिए क्षेत्रीय वर्णनी भूगोल शब्द का उपयोग किसने किया? क्या कह रहा है, जो भूगोल का वर्णन, किसका वर्णन? भूगोल का वर्णन करने के लिए क्षेत्रीय वर्णनी भूगोल शब्द का उपयोग किसने किया, ठीक है, ये पूछ रहा है। Who used the term geography to describe geography?
तो क्षेत्रीय वर्ण वर्णनी भूगोल शब्द का जो उपयोग है वो भूगोल का वर्णन करने के लिए किसने किया? तो ई कांत ने किया, ठीक है। ई कांट याद रखना, इस भूगोल का वर्णन करने के लिए क्षेत्रीय वर्णनी भूगोल शब्द का उपयोग ई कांट ने किया, ठीक है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> question match the following and answer from the course. जो net का एग्ज़ाम होता है ना, net jrf का, उसमें ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं ना वो क्वेश्चन होते हैं या तो सेंटेंस दिए होते हैं दो, ठीक है। जो भी न्यू न्यू बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी हेल्प होगी। क्या होता है कि सेंटेंस दे देते हैं दो, वो आगे और भी क्वेश्चन आएंगे तो मैं बता दूंगी कैसे। और उसमें पूछता है कि क्या ये इसकी व्याख्या सही कर रहा है, ये सेंटेंस सही है। ज़्यादा क्वेश्चन इस तरह के बनते हैं कंफ्यूज करने के लिए बच्चों को। और होता है कि दो दे देते हैं, लिस्ट वन और लिस्ट सेकंड, फिर उसका मैच करने के लिए क्वेश्चन दे देते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, लिस्ट वन है <clears throat> ए हंड्रेड ईयर्स ऑफ geography, ठीक है। ये सभी बुक्स हैं, ठीक है, ये बुक्स है और इस तरफ दिया हुआ है ज्योग्राफर कि किसने इस बुक को <clears throat> कौन इस बुक के राइटर है। सॉरी मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब है और गले में थोड़ी खराश है, इस वजह से मेरे से ठीक से बोला नहीं जा रहा, बट मैंने सोच लिया कि अब तो मैं डेली बेस पे ही क्लास लूँगी, तो इस वजह से मैं आपकी क्लास क्लास के लिए वीडियो बना रही हूँ, ठीक है। तो क्या है, फर्स्ट है ए ऑप्शन हमारा, सॉरी ए है हमारा a hundred years of geography, ये बुक है। सेकंड बुक है geography in the twentieth century, twentieth century sorry. Next है मैन एंड नेचर, ठीक है। और फोर्थ है इन्वोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिक एनवायरनमेंट, ठीक है। और हमारे इस साइड जो ज्योग्राफर है वो है, फर्स्ट है ग्रिफिथ टेलर, सेकंड है टी डब्ल्यू फ्रीमैन, थर्ड है ई सी सैम्पल और फोर्थ है जी पी मार्श। तो <clears throat> ये इस तरफ बुक्स दे दी, इस तरफ ज्योग्राफर दे दी, अब इनको मिलाना है कि कौन सी बुक किस ज्योग्राफर ने लिखी है, ठीक है। तो जो हमारी फर्स्ट बुक है a hundred years of geography, तो इसके जो राइटर है वो कौन है, वो टी डब्ल्यू फ्रीमैन है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आंसर लिख दिया, जो ए है, ए है a hundred years of geography, उसके राइटर है टी डब्ल्यू फ्रीमैन, ठीक है। नेक्स्ट है geography in the twentieth century, तो geography in the twentieth century इसके जो राइटर है वो कौन है, तो इसके राइटर है ग्रिफिथ टेलर। यहाँ पे लिख दिया बी का first, geography in the twentieth century, इसके राइटर है ग्रिफिथ टेलर। नेक्स्ट है मैन एंड नेचर, तो मैन एंड नेचर किसने लिखी है, तो ये लिखी है हमारी जी पी मार्श ने, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया ना मैंने। तो मैन एंड नेचर के जो राइटर है वो है जी पी मार्श ने। नेक्स्ट है हमारी इन्वोल्यूशन ऑफ ज्योग्राफिक एनवायरनमेंट, तो ये किसकी है, तो ये है E C Semple. Influence of geographic environment, तो ये किसकी है, ई सी सैम्पल, ठीक है।
इस तरह के क्वेश्चन बहुत बनते हैं net के एग्जाम में, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी अच्छी रखो, अच्छे से याद करो क्वेश्चन को क्या कह रहा है, और उनको रटने की जगह उनको चीज़ों को समझो, ठीक है। द-, अ, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में क्या प्रत्यक्षवाद की विशेषताएं है। क्या कह रहा है कि इनमें से ना प्रत्यक्षवाद की विशेषताएं पूछ रहा है। प्रत्यक्षवाद, <clears throat> which of the following are define features of positivism, ठीक है। दिख रहा है ना अच्छे से? हम्म, ठीक है, अच्छे से दिख रहा है, ठीक है। तो which of the following are defining features of positivism, तो जो प्रत्यक्षवाद है उसकी विशेषताएं क्या है, इनमें से ये बताना है। फर्स्ट है मेटाफिजिक्स यानी कि तत्व मीमांसा, सेकंड है एम्पेरिसिज्म अनुभववाद, नेक्स्ट है नॉर्मेटिव वैल्यू यानी कि मानकीय मूल्य, और नेक्स्ट है यूनिफिकेशन ऑफ साइंटिफिक लॉज यानी कि वैज्ञानिक नियमों का एकीकरण। तो ये जो क्वेश्चन है ना, आप सोच रहे हो ये क्वेश्चन कहाँ से आया है, तो ये क्वेश्चन है geography का जो सेटलमेंट geography है ना, ये क्वेश्चन वहाँ से आया हुआ है, ठीक है। सेटलमेंट geography का क्वेश्चन है ये। <clears throat> तो अभी बताओ इसका क्या होगा कि प्रत्यक्ष निम्नलिखित में से क्या प्रत्यक्षवाद की विशेषता है, तो क्या विशेषता है प्रत्यक्षवाद की, तो इसका जो आंसर है वो B and D only. B है एम्पेरिज्म यानी कि अनुभववाद, और डी है यूनिफिकेशंस ऑफ साइंटिफिक लॉज यानी कि वैज्ञानिक नियमों का एकीकरण। तो इसका जो राइट आंसर है वो ये है बी एंड डी। प्रत्यक्षवाद की विशेषता क्या है, अनुभववाद, वैज्ञानिक नियमों का एकीकरण, ठीक है। मैंने दोनों बच्चों यानी कि कुछ बच्चे होते हैं जो कि hindi मीडियम से पढ़ते हैं ना, उनके लिए इंग्लिश मीडियम पर याद करना, net के लिए तैयारी करना टफ होता है, और कुछ होते हैं इंग्लिश मीडियम के लिए, कोई इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए hindi का याद करना या फिर देखना टफ होता है। तो मैंने दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन आंसर लिखे हैं ताकि ना hindi मीडियम वाले बच्चों को परेशानी हो ना इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को परेशानी हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी इफेक्टिव लगी हो, यानी कि आपके लिए अच्छा हो कि आपको लगे कि हाँ ये हमारे काम आ सकते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, <clears throat> चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही आपके जो और भी दोस्त हो, कोई साथ का हो कि जो भी net के लिए तैयारी कर रहा हो, net jrf, और ये क्वेश्चन सारे geography के लिए, और मेरे मेन यही है कि जो भी मैं वीडियो डालती हूँ वो geography के, geography से ही रिलेट होती है, ठीक है। तो जो भी हो geography से लिए, geography सब्जेक्ट से तैयारी कर रहा हो तो आप उसको शेयर ज़रूर करें, ठीक है। Thank you.